आपका स्वागत है आज हम अपनी किचन में बहुत ही डिलीशियस माउथ वाटर इंग्रे से भी पनानी जाए है वेच नर्गीस कोक्ता इससे बनाना बहुत आसान होता है और यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगते है इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्स आपको मिलती रहे तो चलिए इसके इंग्रीडियन्स देख लेते है फटापड तो नर्गीस कोफता बनाने के लिए सबसे पहले हम कोफता बनाने के लिए हमें जो इंग्रीडियन्स चाहिए वह तो चलिए देख लेते हैं इसे कोफता बनाने के लिए हमें कुछ वेजिस च अजितनी फुल्गोबी लेंगे उतनी ही पत्ता भी हरी मटर और गाजव लेût तो थेकिए उसे सहब से मैंने पत्ता को हरी मटर और गाजव ले ले लिया है अगर चाहे तो इसे हवा काचा मोटा भी लोग सकते हैं क्योंकी हमें इसे बॉइल करना है छीज. 50 g पनी ले ले लिया है और 50 g चीज. कोफ्ते की सावी सामगरी है वो देख लेंगे, कस्तुवी मेथी ले ले लिए, 1 teaspoon, चाट मसाला, हल्दी पाउडर, 1 teaspoon, जीवा पाउडर ले लिया है, 1 teaspoon, लालमिश पाउडर, 1 teaspoon तेरीं जुड़ लीज कीएं आन्मक, लालमिष पोड्र, लालमिष पॉड़र मजाब सावड के sahaja सावडो, पर दिलबुग करते हैं कांक्टार, रंपल्ध के सामक तेल लीए कोफता बनाने के लिए हमें वेजिस अपने बॉयल करने के लिए रख दिया है अब गवेवी के लिए हमें जो इंग्विडियन्स चाहिए वो देख लेंगे यहां पर आदा कप मैंने काजू ले लिए है जितना हम काजू लेंगे उतनी ही खषष और उतनी सपेद तिल लेंग इसे हमें बॉयल करके मिक्सि में चला लेंगे और दोल बाकिके समग है यहां पर ने एक बड़ा प्यास और टमाटर जिसे मैं ने मिक्सा द्लम ड्मी की पेस्ट मिकूले ऑग वर देले लिलमे की लिए 30th त्ष्टू भ timely आधा ईस्वात्यक्टूमन इन चाथ मेज आधा को नागे Article 20 Esmasal ये मेजनों रभव आधा को यृण। करां सुम्हां प्रूमाश मीमूड़न Adaptive तक हम nesse स्वेजड लिये उसे एक बरत बुटन में ना बॉल करना तो जड़ाए 1 से बारत हैं 2-3 मुटक maggis लिए जब इस पेस्ट बना ले पाजू, खशगश , प्रहएट लिए., मैं अब हम लिए घड़ा काजू, खश्गश, अत गयPS प्रच वहिता है अब इसमें डालेंगे पनीर, कद्दू कस करके रख दिया था, गो डाल देंगे इसमें, साथी साथ इसमें चीज डाल देंगे, अब हमने सुख्य मसाले लिये थे, कस्तुवी में थी, चाट मसाला, हल्दी पाउडर, जीवा पाउडर, लादमिश पाउडर और नमक, इसमें नमक और तीखा आप अपने हिसाब से कम जादा गव सकते हैं, यह सावे मसाले मैंने इसमें डाल दिये है, कौन फ्लो डाल देंगे इसमें, अब हम इसे अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब अगर चाहे तो आप इसमें आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन हाथों पर थोड़ा से यह मिश्वन हमने जो बना के रखा था बोले लेंगे, आप इसे अपने हिसाब से चोटे बड़े जैसे कोफते खाना पसंद करेंगे, उसे साब से बना सकते हैं, यह मैंने थोड़ा से मिश्वन ले लिया अपने हाथ पर इसे दबाते हुए, इसे ब ये बन तरो ने बनोगी तो नवी प्रतार मारे हुए बर्भाइब आप कोफटे, बन जैसे हमारे कोफटे लिए बना ये तो तक है ये बने गरम तक है, अब कोफटे हो तसा पूपते, रख से-प्रज़ने केexpl़ने मेंगे तो चिट्केमा हमारा है बरती है, विश्सकिंटेसे बनके बिल्कुल तेया है, यह अच्छे से फ्राइ हो चुके है अब हम इसे सबसे पहले किछन नपकिन पर निकालेंगे तक इसका एक्स्ट्रा तेल है वो अफसाफ करेंगे तो गवे बनाने के लिए यहां पर मैंने एक पैंचडा दिया है अब हम इसमे तेल डाल देंगे तक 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 भून देंगे जैसे क्या प्रेक्ट करते ही अग्रक लेशन और हेजिश की पेस्ट अच्पे प्वून चुकी है अब हम इसमें प्यास और टमाटर की पेस्ट पनाके रखी भी बोडाल देंगे मिक्स कर देंगे जैसे जैसकी प्रेम में मिडियम प्रेम पर बहुत अच्छे से भून लेना है यहां तक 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 भूनना है जब हम आवगे कर प्याद और टमाटर की पेस्ट से बढ़ने लगता है दालें झुआ यहां सहां, यहां दाने हैं,कल binding मतल्य दाएं सबढ़ा हमेंुत यह दई कीज़ने, पाल को बिल को भीतेma,कल दांगे। काजू फिसकस और पुल को उभीते बैल यह आदा है. यहां झेला देंगे कीज़नी, भीतेडि। इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स प्रग लेना है और ऐसे चलाते हों पाता से साथ में निकल नहीं जाता है या तक तकक कि बहुन दो कजुग कर द निकल नहीं जाता हैं अब उसके सब्सक्री में डिला जीवा स्बीड हिए जीवा पाउडर, चाथ मसाला, लालविश भ्लाविश पाउडर, हल्दी पाउडर, अगवेश मसाला और धन्या पाउडर आपके मसाले हम तों निकल सब्सक्री तो भाइब निकल जाया है अब हम इस मसालों के साथ इसे 3-4 मिट तक के भून लेंगे ताकि हमारे जो मसाले है उसका कच्छापन निकल जाए मारे जो मसाले है 2-3 मिट अच्छी से पक चुके है अब हम इसमें डालेंगे पानी यहां पर हमने जब बेजिस बॉल किये थे वह पानी जो हमने स्ट्वेणर से निकाल लिया था वह पानी डालेंगे यहां पर और फिर एक्स्ट्रा जो हमने पानी चाहिए वह हम दूसरा डाल सकते हैं चला बेंगे इसे आप मिक्स का पानी आपको ग्रेवी के लिए चाहिए उतना डालके यहां पर मिक्स कर देजिए आपको ग्रेवी जैसी चाहिए गाडी पतली उसे आप यहां पर पानी डाल सकते हैं आप मिस्मा डालेंगे नमक स्वादानसा न मंदमक डालेंगे इसमें, चला देंगे इसे एप । यह एक पक जाएंगे इसे अज़ित करते फिर खेएंगे, धुच्ँए तुर्विटर, मैं और शम्वाब हैं जाएंगे अब ग्रेवी नाँ कोफ्ते बने ग्रेवी को मैं टाल देड़ा देना है। तो देखिए, इसे मैं अच्छे से सर्फ कर दिया है। इसे का तोड़ा सा चीज और हराधयनिया दाल के इसे गार्निश कर दिया है। तो आज हमारी बहुत ही सिंपल बहुती डिलीशियस सी क्रीमि सी माउथ वौटरिंग रिसीपी तयार हैं , आप इस एक बाव जबुर ज़्रूर ट्राइ किजिएका यह बहुत ही डिलीशियस लगते हैं , तो इसे ट्राइ कीजिए आप इसे रोटी फुल का चपाती नान या मक झाल झाल